इनकार का फर्मा को उत्रे माबैन मनुतूर निया पेमा को उत्रे निया फर्मा को उत्रे इनकार का फर्मा को उत्रे माबैन मनुतूर असलाम लेकूम आप देख रहे हैं प्रोग्राम ब्यानिया मैं हूँ आपके साथ तन्जीला मज़र और हमार साथ मौजूद है बियानिया प्रोग्राम के मुदीर सीनियर सहाफी इंत्याज आलम सहाफ नाजीन आज के बियानिया में हम बात करेंगे ज़ाय अबलाग का क्या किरदार है कि वो मुद्शद्द और इंत्हा पसंद बियानिये को रोख सकें हम देखते हैं कि पाकितान में रियास्टी पॉलीसियां और तालीम चार दिहाईयों से मुझधत इंताप तसंदी और जंगी और मज़भी जनून को फरोग देने में पेश पेश रही हैं पाकितान में मुफलिस स्टा पर और कई बार ये बहस हो चुकी है कि जराए अबलाग यानि कि मीडिया के पास क्या जाथता इखलाग हो कि एक ऐसी पॉलीसी बन सके जहां पे इंताप तसंद दियानिये को फरोग ना देने के लिए मीडिया अपना किरदार अदाब कर सके बियानिया में हम कोशिश करेंगे कि तनकीदी जाइजा लें कि किस तरीके से मीडिया मालकान और सहाथी तंजी में अपना किरदार अदाब कर सकती हैं ताकि मीडिया के पास मुफशद इंताप पसंद बियानिये की रोग ठाम के लिए कोई जाथता इखलाग हो आप से आज सेनियर साहाथी हैं बहुत शुक्तिया जावदीन सब आपका हमेशा की तरह हमारे साथ बहुत जबरदस आजियन्स हमारे साथ चंक्स्ट्र स्टूडेंस मौजूद हैं आप की तरफ भी हम आखर में आएंगे इंताप सब कई बात बात हो चुकी है मिल बैस के कुछ फैसले भी हुए जब अमल पैरा होने के तरफ देखते हैं तो मीडिया वाले खुद ही उसजात पर इसलाक की धिजियां बखेर देते हैं जिसके वो खुद राजी होते हैं कि यह बहुत जबदस काम हुआ कि दुनिया भर में और पाकिस्तान में मीडिया का एक तुफान बपा हुआ अब इतलात के बगएर शौर नहीं मिलता इतलात नहीं मिलती इल्वहासिल नहीं होता तो जोई ये इतलाग का इंकलाब हुआ ना सिर्फ एलेक्टरॉनिक मीडिया, टेलिविजिन, रेडियो, बलके सोशल मीडिया में भी एक बहुत बड़ी हमने देखा उभाराया है जी कि उसके साथ इसाथ हमने ये देखा है कि मैयार गिरे हैं, पिशा वरना जो प्रवाने हैं वो कमदोर पड़े हैं, अखलाकी जवाब में धीले पड़े हैं काफी ज़्यादा नफरत अंगेजी हुई है, और काफी ज़्यादा इमेज बिल्डिंग हुई है, इंतहा पसंदों की और जषट की और जहाद की और कतल कताल की, उसे बियान किया गया है इसका तालुक हमारी ज़्यासत की पॉलिसिस से भी था, जो चार जहाईों से अफगान जहाद में मसूफ रही, और मुक्ति अदवार में मुक्ति अप्लिशिस लेकर वो इस सब कुछ करते रहें, और हमने पर देखा कि निसाब तालीम, कुतब, जराए बलाग और इधार के और बहुत सारे तरीकों को ये सुरत दी गई कि नौजवानों के जहन जो हैं वो जहर आलूद हो सके, हमारे ऐसी नसले बन रही हैं जिने जिदीद प्रकादों को पता, ने जिने जिदीद मजामीन का पता, ने जिदीद अलूम कर से आगाही हासल हो सकी, बलके एक रवायत पसंदी जगाले भी भी, अब इसे बावजूद के हम मीडिया वालों जानी साफिक जो हैं वेकिन जिरलिस्ट हैं और मालकान के प्जीवों के अपने अपने कोड़ अफएसिक्स हैं, जापते अखलाक हैं, और खुद पामरा का जापते अखलाक हैं और खुद बहुत सारे स लेकिन हम हेट स्पीच के नफरत अंगेस तकी या इसार उसके हक में नहीं हैं नहीं हम पगडियों चालने के हक में हैं नहीं हम अदम रबादारी को फैलाने के हक में हैं और ना ही हम माश्रे में नफरत और तफरका और फिरकावारियत और कई नजरी पहलाने के हक में हैं, कोई शादा दिली के हक में हैं, और दूसरों का और एक उसी दिग्राई के इतराम करने के हक में हैं, लेकिन बार कैफ आज जो हम मौदूद गेरे बहस दा रहे हैं, उसमें पर कि है जो रहले हैँ नर्म थो प्रक्व पूब्या थेक्क्त म75 पूरुथ को वह क्यоту देने के लिए हमारे मीडिया का क्या क्या कि क्या पूदिया है और उसकी व catts Pakistan जाहरे किस्व पश्रुब्या को पूसेई नहीं है हमारा education system ने भी इसमें काफी हिस्टा डाला है नाम तक media का तालोग है, media ने तकरीबन पिछले 30-35 सालों में काफी responsible कांट है इस ते ले में उसका reason है, वो है editor का फ़गदान यहने media के जो editor, date keeper जो होगा करता है ता, वो खतम हो गया मेडिया कंट्रोल किया जा रहा है by the owners, यह जो big business है उसमें media को take order कर लिया है, editor के जो रोल होता है वो होता है gate की पर, अब जाहर है कि खबरे तो बहुत आती है अब मुझे decide करना पड़ता है कि यह कौन सी खबर को मैं अपने चाप हूँ यह अपने channel से मैं relay करूँ और कितनी खबर कोँछी खबर किदर place करूँ lead कौन सा हो, यह सारी चीज़े एक editor का mind जो होता है, वो इस तरह से train होता है कि वो society में काम करता है, उस society का उसके सामने परसना होता है यह उसको यह पता होता है कि culturally यह society के limits क्या है आप mechanics बैन कर रहा है, कि यह examiner है, gatekeeper है, gatekeeper है, वो देखता है, वो gatekeeper की जमार में खनास अगर हो, तो फिर दो काम खतम हो गया ना, आपसे सवाल पूछता हूँ औरतों के मसले पे, अकलियत उनके सवाल पे, इंसानी हकूँ के सवाल पे, शाही माश्री की मजहमत के मामलाद पे, नए साल पे, बसंद पे, फिल्म पे, ठेटर पे, म्यूजिक पे, मीडिया के जहांतर आप तर रोल क्या है मैं चाहिए, मैं जाब गाये, मैं कहता हूँ, कि सारे मीडिया के लोग निया साल मनाते, लेकिन जब अग्रेजियन की खबर पढ़ते हैं, जिस तरह उपेश करते हैं निया साल को, कि निया साल उबाशी का और बड़ी बिद्दतों का साल आता है, और इसी तरीके से औरतों क मीडिया लेके से जाता है, अगड़ देडी होती है, जिन्मशे मिट्थे हैं, मैं जो ऑटे कि खवाल होता है, आप कूंसी चीज़ दे रहे हैं पढ़िक को, अपने विवर्स को, अपने रीडर को, आया वो चीज़ दे रहे हैं, जो वो चाहता है, और चाहती है, या आप द प्रेटर के जहन में पाकिस्तान का परसना होता है, इसमें फ्रिक्षन भी होती ही थोड़ी बहुती है, थोड़ी बहुती ही ज्यादे ही होती है, किसी भी दिए परसनालिटी में एक थोड़ी से फ्रिक्षन भी होती है, तो फैक्षन भी होती है। होते हैं तो वह जहन में होता है अगर नहीं होता है तो वह सिर्फ मालक के वज़ेशन है इसमें कुछ और सब्सक्राइब के पास पी हुए सवाल लेकिन हम अगला सवाल जो प्रोग्रेम का है वह आई रह्मान सब आपके पास लेके आते हैं कि इंतहापसं ब्यानिये के पाली सियां और तालीमी निसाब और निजाम अधारीम पच्चा किरदारा आप मीज़या पर बात करें लगें हैं इसके बारे हों बात कर रहे हैं इनपहाब पसंदी का जो बजानीय है उसकी ज़लेंगे वे दू चीजाओं में हैं एक मज़भयत में हुआ राध शेजफफसंदी में और शेजफ पसंदी में असक्रियत सबसंदी भी शामिले है हैं यह ज़ैया धूर इसमें भ्यासत दिन मजबियत ने फती दिये लियासत में मजब को फरुख नहीं दिया मजब तर्दीज नहीं की मजब में तहकित नहीं की इज्मा की दायत नहीं बेदा की जो मजबियत है उसको फरुख दिया तो लियासत मजबियत को फरुख दियती है जो इंताव पसंद अनासिर का परफगंदा है उसके मुखालबत नहीं करती दरीज से, कंप्लीट करती है कि जो हम जादा करेंगे आप जादा करेंगे, आप कौन होते हैं? आप जो तमाम सक्केरिन बनाते हैं जो परफ़ते हैं, आप से जादा हम करेंगे जो इसके बात पर यहाद करेंगे हैं, जो अश्कुरियत पसंदी बहुत हो गही है यह निया किसी चीज के साथ चीज का जो प्रमाना है, वो इसके है कि सेक्रिटी के अच्भास यह बास चाहिए या खलत है आप यह इसक्रियत पसंदी इतने बहादी आपने आप कभी यह नहीं कहते हैं कि साइंसदान आवार यह बात कर रहे हैं कभी यह नहीं कहते हैं कि इस पर दोने चीज़े आपने बना दी हैं अब इसनों मेडीया जो है मेडीया वीचानए किया करे मैं जो जो सुजादियन साबने का events near media में लेकिन किसका गाते अखिलाक है पाकिस्तान में, भाई अजिए प्येसरी देमें ताफ मैं आज भी कहता हूं कि प्येसरी का जाफ्ट एक अखलाव के बनाया गया था वो सब को प्रावना चाहिए वो आज भी बहुत अच्छा है उसमें खाली यह नहीं था कि मैं एकनामिक रियाश के लिए क्या करूँगा बलकि यह नी था कि मैं श और रोशन ख्याल पाकिस्तानी है और आप एक सहाफी भी है तो जिस दरहां का मवाद मीडिया प्याय जो लड़ाई जगडा है जो नफरत अंगेजी है उसमें भी तो किसी का कुसूर होगा नहीं वो मिदिया कुसूर है जरूर है उसके माद यह है कि मीडिया एक तो हम देखी ताकतों का शिकार होता है। तो यह जो यह जो है विशारी ताबंदियां बहुत जादा है। और यह भी है कि जिसके सियासत को अमना फरोग दिया है। जिसके सियासत को अमना फरोग दिया है। जिसके सियासत के तावीम हम देते हैं। निसाब का जिकर किया अपने निसाब का निसाब तो यही तादा करता है। आपका निसाब जो है यही इंताब तादा करता है। और मश्रुम में जादा जो आपको पब्लिक स्कूल है, उसमा जो निशाब मरावज़ा है, और जो किसम के मिलादर किये जाते है और जो सको हमके रिकायार जयान कि जाते हैं, उस तभी इंतहा प्रसंदी फिरदाती है। आप किसे में इतनी जुलत नहीं है कि किसी किताब में फोरिस तब देनी कर देए अच्छा मैं आप से मुझी सवाल पूशा चाहूंगा जो मैंने ज्यासा सब्सक्राइब कि आप पिछले चालिस साल की जो कॉंटेंट है मीडिया का जो महद है मवाद जो छपता है समाजी मामलाद से लेकर अशकासी मामलाद तक और स्यासी सवालाद से लेकर आलमी और इलाकाई मामलाद तक और नहीं मामलात तरह आप इस कॉंटेंट को इस मवाद को चन्द लफ़ों में कैसी बेहान करेंगे नाकदाना निगास नहीं यह मवाद जो है जमूरिय से गुरेश तो मदनी है जी और आपको मरत के बनावर क्या और आपको बिलकुल खता करने के लिए तियार है और इसमें और अर्में अगरीए के विश्मने माजूद हैं जो यहां से यख़वार हैं जो इन फुलंचन हैं जो बार असार अप्र अथरोगत थे वाले हैं उनके परैस्टेश कमाहस में आवाद में शामले यहाज भी किस तरह की बड़ की सबरे गल्यूस कि किस तरह की कडर पर मोठ क हैं अब फ्रोव भी हैं मीडिया ने हैं नहीं मीडिया पर भी अच्छर हुआ है बहुती चीज़ों का इसाल के तोर पर पाकिस्तान is in a state of war for the last 30 years. First Afghan war हुई है तकरीबं 10 साथ उसके बाद there were two low intensity wars. One on the side of Taliban against Northern Alliance. One on the side of freedom and stragglers in occupied Kashmir, on the side of freedom fighters, वो भी 10 साल तक चंती रही और फिर उसके बाद फिर बुल्क के अंदर खुद इन्हें terrorism के साथ जाए यह जो 3-4 चंड के जंगे चंती रही पिछले 3 साल के तो अशिकार हो गया. Media तो शिकार हो नल, देखो ना, जाब media एक और एक और एक बाद मताएं. Media इसके खलाफ पुदाएं, नहीं नहीं, media did not even realize this, क्योंकि हमारे यहां कोई war correspondent नहीं, इन्हें तीस साथ तक हम जंग लड़ते रहें, मुश्क जंग लड़ता रहा, लेकिन war के लिए, reporting के लिए, कोई expertise हमारे पास नहीं. Media के किरदार जिस पर इंटाब साथ बात करें, होना क्या चाहिए? निया पैमा को उत्रे, निया खर्मा को उत्रे, एक बाच आप खुट रहें में हुशाम दीद कहेंगे, आप देख रहे हैं, बियानिया और, ब्रेक पर जाते रहे हैं, खालत पारुकित आपके लिए सवाल था कि इंतापसंदी की रोग ठाम के लिए, मीडिया के पास दापते अखलाब होना क्या चाहिए? करते हैं, जिसके मुझमत करते हैं, वो मजभी भी है और स्यासी भी, सिर्फ मजभिया तक महदूद नहीं रहे गया, आप जितने मुबाइसे होते हैं, जितने प्रोग्राम होते हैं, उसमें सब लोगों को उन लोगों को रेटिंग मिलती है, जो बहुत तल्ख जमले कहते है जो नफरत अंगेजी पर हम अपनी जुमले कहते हैं, जो कतल की बाते हैं, जो तिशदद की बाते हैं, जो दूसरे के बारे में जिसको हम हेट स्पीच कहते हैं, जो मिसाली हेट स्पीच हो सकती है, मिसाली इस सेंस में नहीं कि अच्छी सेंस में, मिसाली इस सेंस में कि अप तो मालकान का मुफदात जो हैं वो बहुत मस्बोट है और आठाल कि मेडिया ने ने कौन वह बिल्कुल वे जब उनको फिननाशली फाइदे पहुंचते हैं लोगों को बरकाने ने बिल्कुल ऐसा होता है आप आपके सामने आपको यह पता चलता है कि आज का जो इलेक्टरनिक मेडिया है इसमें आप देखेंगे कि आपको बाज अकाद दस चैनल एक ही लेटर पढ़ते हुए सुनाई देंगे एक तरह की गुफ्तुबूल पर वाइड किया जाता है तो रह्मान साथ ने इस पारे में बात कर दी कि वो सिर्फ अंदेखे हमात नहीं है अंदेखी कुवतें भी हैं जो प्रवाइड करते हैं हमारा मीडिया जो है वो एक तरह से एक तो ग्रोह में चला गया नहीं बताईए कि पैमरा का जो बड़ा एलाबरेट वो जापता अखलाग है हम ने उससे पफाग नहीं हैं बहुत सी बातों से बहुत सी बातों से मुझारा नहीं किसम पकड़ लें बहुत लें लेकिन उसके अधालते आजाती हैं इसके और दे लेती हैं फिर ये के हमारी सारी भी सारी कौपर सेक्रेटी जो प्रॉसी है इस्तिहार देने की वो क्यों नहीं जोड़ी जाती है इस बात से कि कौन तशद्र के फरोग को रोपता है को अमन को यहां को तक्राइब को तखमिल देने में करता है इस बियाद ते क्मिल ने इश्टार गारा दी कि जब स्टेट की तरफ से ऐसे अनासर की होसला अफ़जाई होगी जो ऐसी गुफटगू करेंगे मीडिया चैनल्स पर बैट के जहां पर वो दूसरे के खिलाफ बहुत को अपना तफ्रा या तन्कीज या कोई उसके आरा का इजार नहीं कर रहे हुते बलकि उसके बारे में वो बहुत शिद्दत में चले जाते हैं और ये शिद्दत हमें मजज़दी से अक्टि मैंने आपको बताया कि आप जो कल्चर चेंज हो रहा है तो स्यासी एकपार से भी है मैं यह समझता हूं कि हमारे प्रोगैमों के ये अखर बात मेडिया में तो किसी हब करुंटर्रा creators Executive पे८रा को उसका है ना सक्केट के अलाजड़до करने कौए ओनावा प्रिषिय क मिलता है आपने जैसे करते हैं पेमरा के खानी बहुत अच्छे हैं उसमें इंप्रूम्मेंट तो हो सकती है लेकिन उनको उनकी एफेक्टिवनेस इसलिए मारी जाती है कि वह हुकुमत वक्त का इने डिपार्टमेंट होता है इन्फरमेशन डिपार्टमेंट का एक छोड़ा सुष्छल है वो तो जो भी वह पैसला करेगा अगर सही पैसला भी करेगा तो लगेगा यह कि वह हुकुमत की तरफ से आया है और जैसी यह अंधाजा होगा या किसी को भी विक्टम भी यह तो हुकुमत के तरफ से आया है, इसका मतलब यह कि उसको हुकुमत से आप अलयदा कर दें और उसको अटानमस बॉडी बना दें मिसाल के तरफ पे उसका जो मैनेजिंग डिरेक्टर होगा उसको एक बाइपार्टिसन जो पार्लिमेंटरी पार्टी हो वो फिर उसको इसको सेलेट करें सब्सक्राइब कर देखते हैं क्या कर रहा है मीडिया और कैसे इसको काबू किया जाए यह जो रही है या जूट को रोकने के लिए हो रही है कि तमाम जो रवाबित बनाए जाते हैं यह सब डोंट से मपनी होते हैं डोन डो डिस ड्री डोंट डो डेसलों डू डो डिस डीपनाधू से कांड कि समर्ज में एक वाазд मार राति हैं कि breath condition हरा प्लज के लिए होते हो यह कह दो करोम बनमा आट टागुटाना बःस मों बसते हैं जो आपने घूल य Очल्कर निनिक की आपकर मेड्या में मिज़े मिलती है चोरों को, रुटेरों को, वही जब बयानिया है, यह न, क्योंकि खमर तो यह जमी बनती है, जब मैं बाइस डॉक, जॉक बाइस मैं तो इध़ावर ने बनती है, तो हमारे बयानिये में इस बात की मझे शिद्दत की जाती है, कि जो अच्छा काम होगा है, उसको प्रोमोट करना भी मीजे शुने का फ़ज़ है, लेकिन आजादी क मसला यह है का हमारे मीजे वी आजाद है armored वी आजाद हैं कि लेकिन हुकोँमत के ओप ख़्खकते हैं को संभाने प्रेड़। काम है इंटासर आप क्या करें थीर हमारा बीडिया जब से जिम्हुरी बोड़र शुदू है है जिम्हुरियत लासदानों मतोस से बजारों चैनल कि ना और है। उनकी स्केंडल बनाने में दफर गंगेजी करने में बहुत हुदा क्या है कि साथब्दान जिसने जाके वोट देने होते हैं वो मीडिया पर हमला करके अपना मुझ काला नहीं कर सकता लेकि मीडिया के लिए कुछ दोगों एरिया यह इसारा आम नहीं है यहां आम दाखना बंदिश के बोर लगा होता है दीडिया वा नहीं जासे है हमारा खैर यह है रेहाति आजारों का वो मीडिया को क्न्टॉर्ण कर सकते हैं वो जैसे चाहे पबलीक उपीम्ण बना सकते हैं उसके लिए वो हर तरह के जरी अफ्ता करते हैं उनको बड़े जराय हैं बड़े पाकत हैं लेकिन मैं समझता हूं कि ये काम चलने वाला नहीं है एक आमराना रियासत में फिक्री तरकी फिक्री बिलूगत और तख्लीकी तख्लीकी स्वाइटें फ्रोग नहीं पासकते हैं कि इन देख्कान गृप को मेंस्टीम में लाना चाहते हैं उसको मेंस्टीम में लाने के विज़ाये उसका मेंस्ट्रीम पे कब्दा करवाने की कोश्च शुरू हो गई है आपने देखा कि जो लाहर में जिन्नी एलेक्शन हुआ उसमें दो पार्टी है तेरा जार वोट ले गई है और ये उनका बिल्कुल पहला एलेक्शन था फिर उन पार्टियों के बारे में सभी जानते हैं हमने वह तक भी इस तरह की सबस्काम जा जिए पाकिस्तार विने की बनती हैं किरना टीवी टॉक्शो शूर्ड ग्रमा फारा दियानि है फ़िउडिशे पिलिटिकल टॉक्शो शूर की बातन है मॉरूनिंग शूर्स में गॉन सीन रिएनेक्टमेंट सब देखते हैं आपन हमारे पैनलिस्स के और इम्टार साथ की गुफ्तूबों सुनी है, सवाल कौन करना चाहेगा, जिसके पास माइक है, जी. जियाओदीन साथ से मेना सवाल है, सिर, आप कह रहे थें कि जो मीडिया है, इडिस नुट फ्री, तो क्या आपको नहीं लगता कि मीडिया, हर मीडिया का स्पेट्रम बहुत ब्रॉड है, तो जो न्यूस हैं, मेनी न्यूस चैनल्स हैं, वो हर न्यूस चैनल एक डिफरिंट त उस पे जो है वो बेस कह सके हैं, उनका जो न्यूस आंकर्स होते हैं, उनको कौन कंट्रोल कर रहता है, इस टेट, डिफरिंट सेट अफ ग्रोप्स, और मेनली प्लिटिकल पार्टी, वाशुक्तिया, जी जैसा कि अभी बहस में बात चलती रही, कि सबसे ज्यादा जो कंट् पड़ती है, अपने हुकोमत एवाक्त या स्टेट के साथ बना कर रखे, क्योंकि उसका बिजनस उसी वज़े से फ्लारिश होता है, तो फिर इमेजियेटली वो एक्सप्ट कर लेता है फौल्स की डिरेक्टिव, अगर वहां प्रोपेशनल एडिटर हो, तो वो रिजिस करत है, अगला सवाल आप करेंगे, किससे सवाल देए? उसे पर क्यादी की जाएा, उसे मढे सुना जाए, उसे मढमावाद की जाए, महल में बने कि कोई आप मी ज नफ्रद यद्यदी करता यथ तो लोगर कर दृखेंग दी क्या बात कर रहा है, जब ऐसी मजाहमत होगे, अवामी रायहमा से, बहुते होतीथ कित हम से अकित हो बैठे हम देखने हैं कि प्रडें मारा हैं टैलेविजीन से बीजिट के रहे हो पर की हम मख़बार के इडिटर को ख़ नहीं लिखते हम सोचिल वीडिया पर से तर्थीम नहीं करते हैं हम उन्हें लेटर भी एडिटर नहीं लिखते हैं जब तो यह मजामत नहीं करेंगे तो वीडिया को उसकी होश्च छिखाने पर लगाना मुश्किन होगा जी अग्ला सवाल आपके पास नाइक है जी सवाल कीजिए मेरा क्वेश्चन रहमान साथ से है कि एंकर्स कुछ ऐसे रोगों के इंट्रव्यूज लेते हैं जिन्होंने हजारों लोगों का कतल किया होता है और चैनल्स उन्हें नशर करते हैं अपनी रेटिंग के लिए तो सर्क क्या यह चीज जलत नहीं है इसको रुकना नहीं चाहिए सवाल आप पर दुरुस्त है कि हमारे हां जो सोशल एक्टिविडिटी है जर्म करने वालों की वह बहुत बढ़ गई है अधिनान था के जो भी स्यास्षप में होते थे जा मीडिया नहोते थे या सोशल एक्टिव होते थे वह नून मुदिदों के साथ तस्वीर नहीं कि चाहर करते थे और उनसे रवाबित को बलकि अगरा खान्दाम में कुछ हो जाता था आजमी आता तो उससे उससे खान्दाम वाले इस बनाशने लगते थे और उसके दिकुते अखर नहीं करते हैं बलकि किस चर्मिंदा होते थे लेकिन अब हमारे मुलक में यह बास होगी एक खाली मीडिया में नहीं सियासत में भी और समाजी तर्टेर के भी जितने जाज़ा जाज़ा बदमाश है उसने जादे इज़ादे इज़त है आपके वाजुके आईयर रह्मान साथ जी अगला सवाल आपके पास माई के किस से सवाल करेंगे जी कीजिए मेरा सवाल यह है कि मीडिया की मदल से हम मझभी फिरका वारिद को कैसे खतम कर सकते हैं कि मीडिया किसी तरह की फिरका परस तहरीर को दूसरे के खलास नफरत अंगेजी को एक मसलक की दूसरे के खलास नफरत अंगेजी को जिन्स की बुनियाद पर नफरत अंगेजी को और निसलियाती बुनियाद पर दबान के एक बास नफरत अंगेजी को रोके चंसर करें मत और फ़लाव रोकिए बस फिर्व यह दरीका है बहुत युक्राइब आप ब्रेक ले रहे हैं ब्रेक के बापस आएंगे तो मजीद सवराइब चामिल करेंगे हमारे पैनलिस्ट के लिए आप देखने हैं ब्यानिया हमारे साथ मेरा सवाल जो है खालिद फारूकी साथ से सर आपने बात की आउनर्स के बारे में जो किजाब्ता इखला को खराब करने में उनका किरदार है एक मनफी किरदार है तो सर आप क्या यह नहीं समझते कि जो जर्नलिस्ट हैं उनको बाइक आउट कर देना चाहिए इस चीज़ का आ पाकई नहीं है इसलिए कि हमारी जो यूनियंज हैं वह भी पाकट यूनियंज बन देए वहां भी कोई जहां पहले जैसे जिया सबने बात की कि एक वक्त में जब सिर्फ प्रिंट मेडिया था रिमान सब भी जानते हैं क्योंकि यह तो दोनों ऐसी तहरी को चुछाते रहे हैं लेकर 이야기 है कि अब ओतरी कि बारी जुनियन उसतaram की और मेडियुशन नंका व्यूद नहीं रह गया अबहु बज्ति ना कहीं कि communications जर्फ पे तो कि फेंझा रिजिब करई होंगा कि वह एजियंट कारोल प्ले कर रहे होते हैं इसलिए इन्वर्डी तोर्ते कोई श्यक्स कि उठके नहीं कर सकता कि वो बाइकार्ट करके निकलाए जो लोग कोशिश करते हैं उनकी रिप्लेस्मेंट आ जाती है और रिप्लेस्मेंट में क्योंकि आसानी यह होती है कि जो कुछ उन उनसे कहलवाया जा रहा होता है वही कुछ जो मुआद है दूसरे किसी बंदे को प्रवाइड कर दे जाता है तो वो उसकी ड्यूटी करने शुरू करते हैं क्रियेशन नहीं है उसमें लेकिन यह है कि वो सारे के सारे लोग जो इस तरह के प्रोग्राम्स में या इस तरह की करने वाले आजाएं कि लिए नहीं समयता किसी को बाइकाट करेंगे दूस्त बात इंत्यास सवाल की तरफ चलते हैं जी किससे सवाल करेंगे आप से इंत्यास सवाल करूंगे से मेरा क्वेस्टिन ऑनर के लिंग पे है जिसकी बड़ी एक जादर कंदील ब्लोज पे है तो कं अंडिया कर और भैया कोई उसके सबाल और नहीं था मजह लेने वाला था चस्का लेने वाला था स्केंडलाईज करने वाला था और जो साहथ उसमें मलवत थे अपने भी स्केंडलाईज करने वाला थैं आम तोर पे हमारा यह जो ओनर किलिंग पद्धिर गारि हमजर्गी जो कतल हुआ होता है उसके साथ नहीं है आप खबर ने परते आशना के साथ भागी। विए आशना है लड़की के साथ क्यों नहीं भाग गया। लड़के के लिए बागना निगानगी का पाहिछ है। लड़की के लिए अपनी मरजी के शादी के लिए बरजी के सब्सक्त के साथ जाकर निकाह कर लेना बहुत Particularly माश्री में आरत के बारे में तिसम्रव और यह कहीं मेरे मिल्काव साह varianceAre हमारे मुलके जो हुट नावि नामी नाम है जो अगर मेडिा उनके हक में बात करती ढ स्थन्वर किया जा तो उसको बहरा स्पूर्प किया जाता जिसने कोई इस तरह का क्वेशन किया हो तो क्या यह सही है यह गलत है मेडिया क्या गलत खबर चापती है देखिए जहां तक तालुक है खबर का उसमें मीडिया का रेपोर्टर को एडिटर को टैंकर को नूस कासर को किसी को हखासिल नहीं है उस खबर को रंग दे लेगे रंग दिया जाता है मन्फी या मुस्बट ये ठीक नहीं ख़िए दूसी बात यह कि आपकी राय हो सकती है किसी के बारे में आप एक शासादान की किसी एक पॉलिसी दें तफाक कर सकते हैं किसी दूसरे पॉलिसी पॉलिटीशन ये इदारे की पॉलिसी दें आप कर सकते हैं ये तो आपका हर शहरी की तरह मीडिया वाले कभी है लेकिन हमें प्राटीरी मनना चाहिए उन्हें मुम्किन है कि मैं इमराल खान की एक लुक्ते पे बहुत हमायत पुरू विसाल के तौर पे उन्होंने जब प्लाटेशन शुरूर की दर्फ लगाने चाहिए मुझे अच्छा लगा बहले एक अरब ना लगे एक क्रोड लगे हो लेकिन मुझे अच्छा लगा तो जिए शुर उठाया विसाल के तौर पे अब जब मुझे नवाज श्रीफ की सो पॉलिसिक प्लाट उन्हें के प्समंदर पेखला जहां ते उस ताहसत में आये लेकिन अगर वो स्यासी मुंत्खम इदारों की बर्तरी की बात कर रहे हैं अवाम के अच्छे हुक्मरानी की ब सोना चाहिए जिस बाते इत्वाक हो सकता है तो हमें मीडिया को पार्टी नी मनना चाहिए हमें इशू टू इशू आप प्रदिशन लेनी चाहिए जिए एक है जो इसका जिकर नहीं हुआ वो यह है के बहुत मुत्वा सच को दबाया जाता है सच को कहने से रोका जाता है हला कि सच हमेशा चाहिए देता है लुखने तो यह जो हमारी हम दाख है सच का हौप हो गया बहुत जादा यह मत कहो किसी की आखी बात मत करो यह इसकी वज़े से मेडिया में से जुरत नहीं रही उसका आजी हो गया है कि हाँ यह विद्वास बिलकुत ठीक है और आप यह बिलकुत भूली है कि इस्रामाबाद में जब जैसरत पसंद तंजीमों के बैने बचते थे कौन लगाते थे अचा हमने क्योंकि इस मुफ्तकू को समेचना है तो मैं चाहूंगी कि जैसरत तीनों से ही पूछ लिया जाए कि आपको लगता है मुम्किन है जिस तरह का इस वस्फ लो है इंफर्मेशन का जो यलगार है मीडिया की और नहीं जराय आ रहे हैं अबलाग के क्या वाकिश जापता इखलास बनाया जा सकता और उसके अमल हो सकता है जापता इखलास तो बहुत सी सुर्तों में मौजूद है मुश्किल है पूरे दुनिया का जो मीडिया जो है ना स्टेट अफ फ्लक्स है टेक्नलाजिकल डेवलेप्मेंट जो इतने फास्ट हो रहे हैं तेली कौम में और इंफर्मेशन टेक्नालोजी में कि वो बहुत सी चीज़ें जो आज लगती हैं कि ये कंट्रोलबल हैं वो कल आसल कर जाती है मेरा ख्याल है कि मीडिया अगर पाउर्फल हो गया और कंट्रोल से आजाद हो गया तो तब हम ये तवक्व कर सकेंगे कि वो उन बातों को जैसे मैंने कहा कि एक ही तरह का प्रोग्राम मुख्लिफ चैनल पे चल रहा होता है उससे बाहर निकल सकेगा ऐसी शकल में अगर मीडिया ताकत पर हो गया अगर ताकत पर ना रहा और स्टेट उस पे हावी रही और नान स्टेट एक्टर्स उस पे हावी रहे और हमारे प्लिटिकल पार्टी तो हैं वह उन पर हावी रहें तो फिर मीडिया से आप आजाद बात करवाना अच्छी बात करवाना मुश्किल समझेगे लेकिन बेपरी की उमीर तो फिर भी रखनी चाहिए आये रहां साथ मुंकिन है कि मीडिया को यह समय चाहिए को अवाम की निमानगी करता है आपको इमकानात क्या नज़र आते हैं यह सिर्फ सिच्वेशन के हवाले से ज्यादा हम गुफ्दू करते हैं मीडिया पे जो बुनिया नहीं हैं हमारे हाँ जो रवायाद हैं, जो बराबरी हैं, उसके ओपर भी मीडिया फातफा रोल नहीं अदा कर पा रहा है। वाली आगे के तर देखने वाली टॉलरेंस वाली होंगी उतने माश्रे में जिहूरी कल्चर और रवादारी और मेल मिलाप भाहिचारा बहन चारा बहेगा इसी तरह मीडिया का मामला है मीडिया जितना माश्रे में अच्छी अगदार को फरोग देगा अच्छी सेंसिबिलिटी को अच्छी नजर को फरोग देगा उतना मीडिया भी तरकी करेगा अगर मीडिया ही माश्रे में नफरत को और पस्मानगी को और गलादत को और दवानी को बढ़ाएगा उतना खुद भी उसका बख्लूब और उसका शिकार होकर आजाएगा तो मैं समझता हूं कि लादू मुल्दू में कि माश्रिये में भी रबादारी बड़े जमूरी रबादारी बड़े इसी तरह मीडिया में भी मीडिया को चाहिए रोल प्ले करें व्याददीन साथ, खालर फारुकी साथ, आहीर रहमान साथ बहुत शुक्रिया, अंत्याज आलम साथ आपका भी शुक्रिया, और आजिया बहुत अच्छे सवालागा पूचिया आपने, नाजरी आपने बियानिया देखा, मीडिया का बहुत अहम किरदार है कि वो पाकिस्ता को इस तरक्की पसंद रोशन ख्याल मौशरा बनाए हमारे नوجवानों को, वो तरक्की पसंद उलूम की तरफ ले का है, अगर मीडिया खुद इंत्हापसंद बियानिये का शिकार हो जाएगा, या इंत्हापसंद बियानिये के साथ मिल जाएगा, चाहे वो मीडिया का कुछ हिसा हो ज्यादा या कम हिसा उससे पाकिस्तान में तरक्षी पसंदी के अमल को बहुत नुकसान पहुंचेगा उसमें मीडिया के मालकान को भी ये रेलाइज कराने की जुरूरत है सहाथी तन्जीमों को अपना माज़ी कर अई उसको रिवाइज करने की जरूरत है और अपने हमारे ज़